वेल्कम गाइज मैं नाम है शोभीक आप सभी को स्वागा थे वन मिलियन गैजेट में तो गाइज आज एक स्पेशल चीज़ है क्या है तो यह है उपो इनको M31 यह इनको क्या है मुझे नहीं पता बट एक को भी रख सकता था Amazon का एक को है कॉपी डाइट लग जाएगा उसलिए उपो इनको एंड बाइदे वे मैंने यह ब्लैक वाल वेडियों टॉडर किया है भाई ब्लैक इस लाइफ ब्लैक कलेक्शन ब्लैक इस लव एनिवे नॉटिंग की कम किया जाए वीडियो शुरू किया जाए okay let's unbox it Oppo Enco M31 neckband earphone warranty card obviously quick start guide for charging and दो प्यार एक्स्ट्रय टिप्स अफ डिफरेंट साइज ओके तो पहले आपर हम audio quality के बारे हैं बात कर लेते हैं फिर इसका जो features है और बिल क्वालिटी और जो कुछ भी है उन सब के बारे हैं बात करेंगे कर लेते हैं तो audio में यह पर बेस और लोज की बात किया जाए तो यह आरफोन ज्यादा तर बेस और लोज की उपर करना चाहते हो तब इसको अब मैनुआली कर सकते हैं अब इसकी की बात किया जाए तो मैं बता हूंगा अब इसकी हाइज और ट्रिबल की बात किया जाए तो भाई इस डिपार्टमेंट पर यह और भी थोड़ा सा इंप्रूब कर सकता था क्यूंकि मैंने रिसनली जे बेलन सनाइजर का जो वाइड एरफोन से उनको रिव्यू किया है उनका हाइज का क्वालिटी भाई एक्सलेंट है अब देख वाइड एरफोन के साथ यह टू लस नेग बैंड एरफोन को कंपेंड नहीं करना चाहिए कि आज भी वाइड एरफोन का जो वाई एक्सलेंट है बट तो भी है पर है और भी थोड़ा सा इंप्रूब बोसकता था है इस में पर वालिटी है बट है अगर सा प्रणाब्र फ्रणाउस्ट तो अवराल ऑडियो का जो पॉडियो का जो लय़्यू घुमिंट युद्क रहे है और है जिस चीज के लिए अब सब बट कर रहे थे औंग जिस चीज के लिए ओ explains है कि यह इन युद्ट हो जाता है वहें LDAC High-Res Audio तो क्या है यह LDAC और क्या इससे audio quality में आपको कोई भी massive difference मिलता है जान लेता है हम वीडियो में तो जब भी एक device से और एक device में Bluetooth के थ्रूँ audio transmission होता है उस time audio में बहुत सरा loss होता है और quality में तरह सा degrade देखने को मिलता है तो इस audio loss को prevent करने के लिए आपर कुछ Kodak होता है like Aptix and LDAC यह सब Kodak के करन audio loss बहुत ही कम हो जाता है और आपको lossless audio सुनने को मिलता है basically Qualcomm का है Aptix and Aptix HD and Sony का है LDAC and basically जो Sony का LDAC है वो आपको यह OPPO के एरफोन में देखने को मिल जाता है LDAC basically 3 modes में audio transmit करता है इसका जो maximum lossless bit rate quality और 990 Kbps जो basically SBC Kodak से 3 गुना जादा है यह पर last time जो मैंने एरफोन review किया था Redmi Air Buds S इसमें SBC Kodak यूज होता है वाराज यह पर OPPO, Inco, M31 में LDAC Kodak यूज होता है basically दोनों का price almost same है so definitely आपको यह चूज करना चाहिए इसके बदले but इससे क्या really audio quality में कोई difference देखने को मिलता है देखो आपका जो earphone है इसमें तो aptX, aptX HD या LDAC का सपोर्ट मिल रहा है but उसके साथ-साथ आपका जो device है आपका जो smartphone है उसमें भी LDAC का सपोर्ट रहना चाहिए LDAC basically जो Oreo and above devices है उनमें आपको LDAC का सपोर्ट मिल जाता है आप इंटरेनेट पर साच करोगे आपको देखने को मिल जाएगा ओडियो and above device में आपको LDAC का सपोर्ट मिल जाता है so device में at least LDAC का सपोर्ट रहना चाहिए आप देख सकतो HD audio LDAC का option है यह enabled है तो रात की तीन बजे मेरा बैटरी कैमेरा का बैटरी दोना ही डाउन हो गया था फिर हम सुभा में उठकर रेकॉर्ड कर रहे है आपको आपको आइडिया लग गया है so overall इसका जो ऑडियो क्वालिटी है और एक्सलेंट है I'll give a 9 out of 10 in terms of audio quality तो अब इसके build quality and features के बाड़े बात कर लेते है इसका build quality excellent है मैंने 2000 के निचे जितने भी neckband style earphones use किया है उनके मुकाबले इसका build quality बहुत ही अच्छा है यह पर आपको metal and rubber and plastic का mixture देखना को मिल जाता है यह पर थोड़ा सा metal यूज किया गया है जाता है flexible है बहुत ही आप देख सकते हो so build quality I'll give 9 out of 10 यह पर आपको type C charging port भी मिल जाता है triple buttons भी है यहाँ पर एक multifunctional button है and 2 volume up and down करने का button है यह आपर multifunctional buttons है music को pause and play call cut and receive assistant को active कर सकते हो even यह आपर आप double click से bass mode को active कर सकते हो and again double click करने पर अब नॉर्मल मोट पे भी आ सकते हो balance mode यह पर wear का quality भी बहुत ही अच्छा है and यह आपर joyr cup से इसके पीछे आपको magnet देखने को मिल जाता है and यह आपर magnet का भाई बहुत ही अच्छा रोल है इससे आप music को pause and play कर सकते हो even यह आपर कोई turn on and turn off का switch नहीं है अपर यह connect करने पर यह turn off हो जाता है इससे open करने पर यह connect हो जाता है और turn on हो जाता है open ने इसकी notification की उपर भी भाथ ध्यान दिया है जब आप device को connect करते हो तब ऑपको एक audio notification मिल जाता है even जब आप Turn-on करते हो बैटरी जब low होता है आप जब charging में connect करते हो यहां पर LED notification भी प्रोवाइट किया गया है Fittings and comfortability के मामले में यह neckband earphone बहुत ज्यादा comfortable है क्योंकि यह बहुत ही lightweight है यह कान में बहुत ही easily fit हो जाता है यहां आपको LNR indicator भी मिल जाता है for left and right ear यह earphone कान में बहुत ही अच्छे तरीकी से fit होता है so tight ceiling create करता है जिससे background noise बहुत ज्यादा cancel हो जाता है I mean passive noise cancellation है इसमें I will give 10 on 10 इसका passive noise cancellation excellent है लब इसको पैनने पड़ी जो background noise बहुत ज्यादा cancel हो जाता है इसकी driver size की बात किया जाए तो इसमें आपको मिल जाता है 9.2 mm का dynamic driver जो realme neckband से थोड़ा सा छोटा है and redmi air words S से तो असा बड़ा है so यह suitable spot पर है अब connectivity की बात किया जाए एक बार इस device को अपने smartphone के साथ pair कर लो from the next time बस इसको अप ऐसे open करो यह easily connect हो जाएगा आपके smartphone के साथ बहुत ही fast है यह आप आप audio response में मिल जाता है जब यह connect होता है कनेक्टिविटी में मैंने एक प्रॉब्लम नोटिस किया है smartphone के साथ तो बहुती easily बहुती quickly connect हो जाता है बट laptop के साथ connectivity में आप प्रॉब्लम देगने को मिल रहा है मेरे पास एसुस टब स्रीस का एक latest laptop है उसमें यह प्रॉब्लम देगने को मिल रहा है बाइदर लेक्टप में Bluetooth में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मेरा जितना भी बाक्यार Bluetooth डिवाइस ऐसा है वह बहुती easily connect हो जाता है बट यह ठीक ठाक connect नहीं हो रहा है अगर connect हो रहा है तो disconnect हो रहा है सब्सक्राइब कर लेना अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो यह जो डिजाइन है यह IPX5 certified है इसका मदलब यह एरफोन वाटर रेसिस्टेंट है इसा नहीं है कि आपको पानी में डुबोना है और डस्कूब भी नहीं है अट लिस्ट जीम इन स्पोर्ट एक्टिविटीज के दौरान आपके स्वेट का जो सुगंध है उससे तो यह बच नहीं पाएगा आपके स्वेट का जो प्यूरिफाइड वाटर है इससे बच जाएगा इस एरफोन में कोई लो लटेंसी मोड है कि नहीं उपो ने तो कई पे भी मेंशेंट नहीं किया है बट इसको मैंने पबजी खेलने के टाइम यूज किया है बट पबजी खेलने के टाइम रिस्पॉन्स बहुत ही फास्ट था सो यह एरफोन पबजी खेलने के लिए ओके है तो गाइस आब हो रहा है microphone quality testing of Oppo Enco M31 इसका call quality कैसा है इसका microphone quality कैसा है यह आपके सामने है अब लोग खुद से जज़ करो और उपर फैंचल रहे फुल फाइब स्पीड पे खिड़की बिक्री सब कुछ खुला है so noise cancellation कैसा है वह भी आप देख लो क्योंकि इसमें आपको मल जाता है noise cancellation during calls so anyway guys अगर आपको यह product purchase करना है और current pricing check करना है नीचे description पर लिंक है वहांसे जाके purchase भी कर सकतो इवन current pricing भी चेक कर सकतो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो guys वीडियो को like करना मत भूलना अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe कर लेना and यह रहा मैनत का पसीना घड़ पर एस ही नहीं है हम गरीब है anyway guys वीडियो को यहां परी खतम करते हैं आप से मुलाकात होगी में नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए बाइ